दोस्तों, उत्तर प्रदेश में सत्र शुरू होने में कुछ ही वक्त बाकी है। विधान परिषद के लिए तो अखिलेश यादव ने नेता सदन, मुख्य सचेतक और सचेतक के नामों का ऐलान कर दिया, लेकिन अब हर किसी की नजर इस बात पर टिकी है कि विधानसभा में यह जिम्मेदारी किसको मिलेगी, क्योंकि अभी तक विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष खुद अखिलेश यादव थे। तो अखिलेश यादव अब जब सांसद बन गए हैं, वो लोकसभा पहुंच गए हैं, दिल्ली की राजनीति कर रहे हैं, ऐसे में उत्तर प्रदेश कौन संभालेगा, वो कौन नेता होगा जो योगी आदित्यनाथ का मुकाबला करेगा। दोस्तों, कई नामों पर चर्चा हुई, कई नामों पर मंथन हुआ। उन नामों में शिवपाल यादव का भी नाम है, उन नामों में रामअचल राजभर का नाम है, कुछ और विधायकों के नामों पर भी मंथन हुआ, लेकिन कोई नतीजा तब तक नहीं निकला। लेकिन अब समाजवादी पार्टी के सोर्सेज ये बताते हैं कि अखिलेश यादव ने यह तय कर लिया है कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष कौन होगा और वो ये जिम्मेदारी किसे देंगे। दरअसल अखिलेश यादव अब अपने हर फैसले में पीडीए को सबसे आगे रखते हैं। अखिलेश यादव टिकट देने से पहले, पदाधिकारी बनाने से पहले और नई जिम्मेदारियां देने से पहले एक बार पीडीए के फॉर्मूले को जरूर देखते हैं कि उस फॉर्मूले को लागू किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। और दोस्तों, अब सूत्र बताते हैं कि अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश की विधानसभा में यह जिम्मेदारी देने के लिए एक दलित नेता की तलाश शुरू कर दी है। और शुरू क्या कर दी है, आप ये कह सकते हैं कि उस दलित नेता की तलाश अखिलेश यादव ने पूरी कर ली है और उस नेता का नाम है Indrajit Saroj. Indrajit Saroj कौशाम्बी की मंझनपुर सीट से विधायक हैं और अभी हाल ही में लोकसभा चुनाव में इनके बेटे पुष्पेंद्र सरोज कौशाम्बी के सांसद बने हैं। दोस्तों, Indrajit Saroj का लंबा राजनीतिक अनुभव है। मायावती की सरकारों में वो मंत्री रहे हैं, समाजवादी पार्टी में आ गए, उसके बाद लोकसभा का चुनाव लड़े 2019 में, लेकिन उस चुनाव में उनको हार का सामना करना पड़ा। 2024 में उनके बेटे सांसद बन गए और Indrajit Saroj विधानसभा की कार्रवाई को, विधानसभा के नियमों को बड़ी बारीकी से समझते हैं। दोस्तों, ये तो उनका एक राजनीतिक पहलू है, लेकिन एक और पहलू इसके साथ जुड़ता है, वो ये कि Indrajit Saroj एससी समाज से आते हैं, दलितों की राजनीति करते हैं और उसमें भी पासी समाज की नुमाइंदगी करते हैं, उसी समाज की जिस समाज से अवधेश प्रसाद आते हैं। यानी अखिलेश यादव का अब पूरा पूरा फोकस मायावती के उस वोट बैंक पर है जिसने उनका इस चुनाव में साथ दिया है, और वो वोट जो पिछले कई चुनावों में भारतीय जनता पार्टी के साथ गया, लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव में वो समाजवादी पार्टी के साथ आ गया। ऐसे में अखिलेश यादव को लगता है कि मुस्लिम यादव वोट के साथ साथ अगर दलित वोट समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ जाता है और समाजवादी पार्टी का सपोर्ट करता है, वोट देता है, तो इसका फायदा 2027 के विधानसभा चुनाव में जरूर मिलेगा। यानी दोस्तों, अखिलेश यादव Indrajit Saroj को यह बड़ी जिम्मेदारी दे सकते हैं और अगर Indrajit Saroj नेता प्रतिपक्ष बनते हैं उत्तर प्रदेश की विधानसभा में, तो इसका मैसेज बहुत दूर तक जाएगा। दोस्तों, इसका मैसेज इंडिया गठबंधन को भी मजबूत करेगा, क्योंकि आने वाले वक्त में महाराष्ट्र, झारखंड, हरियाणा, इन तमाम राज्यों में विधानसभा का चुनाव होना है और अगर अखिलेश यादव एक दलित नेता को इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौंप देते हैं तो ये इंडिया गठबंधन को भी मजबूत करेगा और उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी को मजबूत करेगा। दलितों के बीच में एक विश्वास बढ़ेगा कि अखिलेश यादव सबको साथ लेकर चलने की जो बात करते हैं, पीडीए की बात करते हैं, उसमें दलितों का एक विशेष सम्मान भी है। अब अखिलेश यादव ये जिम्मेदारी Indrajit Saroj को देते हैं या नहीं देते हैं, या फिर किसी और दलित नेता के नाम पर भी विचार हो सकता है, यह फिलहाल कुछ दिनों में पता चल जाएगा, क्योंकि 29 जुलाई से विधानसभा का सत्र शुरू होने जा रहा है, उससे पहले यह ऐलान होना है। यानी आप ये कह सकते हैं कि अगले दो से तीन दिन के अंदर एक नए नाम का ऐलान आपको सुनने को मिलेगा नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी पर। अब वो नाम Indrajit Saroj का होगा या किसी और नेता का होगा, इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। फिलहाल जो रेस है उस रेस में Indrajit Saroj सबसे आगे चल रहे हैं।